हे फ्रेंड्स, आप सभी को TMS के एक नया वीडियो में स्वागत है। तो आज इस video में हम बात करने वाले हैं Ra.One 2 movie के बारे में। बहुत सारे लोग Ra.One 2 movie के लिए बहुत ज़्यादा उतावले हो रहे हैं। बहुत ज़्यादा लोग शाहरुख खान को क्वेश्चन कर रहे हैं कि Ra.One 2 आएगा कि नहीं। तो मैं इस video में सब कुछ बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और पास में जो बेल आइकन है उसको ऑल पे सेट कर देना और ऐसी इंटरेस्टिंग मूवी और वेब सीरीज के बारे में जानने के लिए। तो चलो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जिन लोगों को पता नहीं है, Ra.One एक मूवी है जो 2011 साल में आया था, जिस मूवी का बजट था 130 करोड़ का और इसने वर्ल्ड वाइड कमाई की 210 करोड़ का। तो भाई आप लोग सोच के देखो कि 130 करोड़ 2010 साल में बहुत ज़्यादा पैसा होता है। और इस मूवी में वैसे भी कमाई बहुत ज़्यादा किया। Ra.One movie का जो डायरेक्टर है वो है अनुभव सिन्हा, जिसने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये अनाउंस किया था कि ये मूवी आ सकता है फ्यूचर में, पर इसका कोई डेट अनाउंस नहीं किया था। पर जब रिसेंटली Pathaan movie इतना ज़्यादा टॉप में चल रहा है तो शाहरुख खान ने ये बोला है कि ये मूवी ज़रूर आएगा। तो मेरे हिसाब से Ra.One movie अगर फ्यूचर में बने तो वो आ सकता है 2026 या 2027 में, क्योंकि 2023 में शाहरुख खान का और एक मूवी रिलीज़ होने वाला है जिसका नाम है जवान। उसके बाद 2026 में रिलीज़ होने वाला है डुंकी। ये दोनों मूवी शाहरुख खान का बहुत बड़ा बड़ा मूवी है, इसलिए ये मूवी के बाद अगर शूटिंग स्टार्ट हुआ 2025 में तो 2026 को ये मूवी चला जाएगा एडिटिंग और प्रमोशन के लिए। तो आप ये मान सकते हो कि ये मूवी अगर आएगा तो 2027 के लास्ट में या 2028 के फर्स्ट में ये मूवी आ सकता है। और एक मेन रीज़न है इस मूवी का इतना ज़्यादा लेट करने का, क्योंकि ये भाई बहुत बड़ा मूवी होने वाला है। तो आप ये सोच के देखो 2010 साल में ये इतना बड़ा मूवी कर दिया है कि 2030 साल का मूवी ये लोग 2010 साल में ही दिखा दिया है। तो अब ये इतना बड़ा मूवी होगा तो इसके लिए बहुत अच्छे अच्छे कैमरा जैसे कि IMAX camera, बहुत ज़्यादा बड़े बड़े डिजिटल कैमरा लगेंगे ना। तो चलो फिर इसके बाद बात कर लेते हैं कि ये मूवी में कौन कौन रहने वाले हैं। कुछ न्यूज़ के मुताबिक ये मूवी में रहने वाले हैं शाहरुख खान, करीना कपूर, अरमान वर्मा जो कि फिल्म में प्रतीक के नाम से था, और चिट्टी यानी रजनीकांत। कुछ न्यूज़ के अनुसार Ra.One 2 movie में चिट्टी का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होने वाला है। तो चलो देखते हैं क्या होता है। और भी बहुत सारे एक्टर जो Ra.One movie में थे वो Ra.One 2 movie में भी रहने वाले हैं। तो चलो फ्रेंड्स आज के लिए बाय बाय। और आप लोगों को Pathaan movie कैसा लगा जरूर से comment करके बताना, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना।